Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज इस वीडियो सेशन में हम 5 नवंबर तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। सेशन की शुरुआत हमेशा की तरह क्वेश्चन ऑफ द डे से करते हैं। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना होता है। तो पूछ रहे हैं कि ब्लैक बक नेशनल पार्क कहाँ पर है, where is black buck national park. Options हैं गुजरात, राजस्थान, उत्तराखंड या फिर उत्तर प्रदेश। तो जल्दी से आंसर कर दीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। और इसी तरह के क्वेश्चन यदि आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो हमें टेलीग्राम पर भी जरूर ज्वाइन करें। Current Affairs Funda नाम से हमारा टेलीग्राम चैनल है। Which team handed India their first ever whitewash in a series of three or match, three or more test matches at home? किस टीम ने भारत को घरेलू मैदान पर तीन या अधिक टेस्ट मैचों की श्रृंखला में पहली बार वाइट, वाइट वॉश किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है न्यूजीलैंड। देखिए, न्यूजीलैंड ने भारत को फर्स्ट एवर वाइट वॉश किया है किसी ऐसी सीरीज में जहां पर तीन या तीन से अधिक टेस्ट मैच खेले गए हों, वो भी अपने घर पर, मतलब भारत में ही। और जो भारत टीम है जिसकी अगुवाई रोहित शर्मा करते हैं, इन्हें 25 रन से हरा दिया है वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में। तो यहाँ पर ये भी आपको मालूम होना चाहिए कि वेन्यू क्या कहाँ पर था, क्योंकि ये जो टेस्ट सीरीज़ का लॉस हुआ है काफ़ी चर्चा में है, अब तक चर्चा में चल रहा है। तो एक तो आपको ये पता होना चाहिए किस स्टेडियम में, किस सिटी में ये खेला गया, किस टीम ने भारत को हराया है। और आपको बता दें भारत को एक सौ सैंतालीस रन का टारगेट मिला था, लेकिन भारत उसे अचीव नहीं कर पाई। ये इंडिया का overall ninth series wash out रहा है टेस्ट क्रिकेट में। लास्ट टाइम जब भारत का वाइट वॉश हुआ था घर पर, साल 2000 की बात है, तब भारत जीरो दो से हारा था साउथ अफ्रीका से। अच्छा, पहली बार हम टेस्ट हिस्ट्री की बात करें 1933 में, तो भारत अपने घर पर हारा था जब वाइट वॉश हुआ था तीन या तीन से ज़्यादा मैचेस में। 1933 की ये तब बात है, ठीक है, मतलब स्वतंत्रता से पहले की। तो वाइट वॉश का मतलब होता है कि क्लीन स्वीप हो गया, मतलब जितने मैच की श्रृंखला थी उनमें आप एक भी नहीं जीते, सब हार गए। प्लेयर ऑफ द सीरीज़ रहे हैं विल यंग न्यूजीलैंड के, और जो थर्ड टेस्ट मैच खेला गया इसके प्लेयर ऑफ द मैच रहे अजाज पटेल न्यूजीलैंड के ही। Who was appointed as the new independent chairman for the ICC's anti corruption unit? ICC की भ्रष्टाचार निरोधक इकाई के लिए नए स्वतंत्र अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है सुमाती धर्मावर्धना।
देखिए, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल यानी कि आईसीसी ने श्रीलंका के सुमति धर्मावर्धेना को इंडिपेंडेंट चेयरमैन नियुक्त किया है अपनी एंटी करप्शन यूनिट के लिए और ये सर रोनी फ्लानागन को रिप्लेस कर रहे हैं। आपको बता दें जो भी एंटी करप्शन यूनिट है, ठीक है, तो इसका जो भी मैनेजमेंट है और जिस जिस चीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल है तो उन सभी को देखा जाता है इनके द्वारा जो इंडिपेंडेंट चेयरमैन होते हैं। Who is the famous Indian fashion designer who passed away lately? प्रसिद्ध भारतीय फैशन डिजाइनर कौन है जिनका हाल ही में निधन हो गया? सही आंसर ऑप्शन है रोहित पाल। देखिए, जाने माने डिजाइनर रोहित पाल, इनका हाल ही में निधन हो गया है 63 की एज में। बेसिकली श्रीनगर से आते थे, कश्मीर वैली से। अगर हम और ऑबिचुरी की बात करें तो टीपीजी नाम्बियार जो कि फाउंडर रहे हैं बीपीएल के, इनका भी हाल ही में निधन हो गया है 95 की एज में। जाने माने कन्नड़ डायरेक्टर गुरु प्रसाद, इनका भी निधन हो गया है 52 की एज में। Who will succeed Gopal Vittal as MD and CEO of Bharti Airtel? Bharti Airtel के एमडी और सीईओ के रूप में गोपाल विट्ठल का स्थान कौन लेंगे? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है शाश्वत शर्मा। देखिए, भारती एयरटेल बोर्ड ने गोपाल विट्ठल जो कि मतलब गोपाल विट्ठल को एग्जीक्यूटिव वाइस चेयरमैन नियुक्त कर दिया है। अब तक क्या थे ये? Managing director and chief executive officer, MD और सीईओ थे। ठीक है, एक जनवरी 2026 से एग्जीक्यूटिव वाइस चेयरमैन बन जाएंगे और इनके बदले एमडी और सीईओ नियुक्त किया गया है शाश्वत शर्मा को 1 जनवरी 2026 से। कैस्ट्रॉल इंडिया लिमिटेड जो कि लुब्रिकेंट मैन्युफैक्चरर है, इन्होंने केदार लेले को मैनेजिंग डायरेक्टर नियुक्त किया है। When is the world tsunami awareness day observed? विश्व सुनामी जागरूकता दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है फिफ्थ November. देखिए, वर्ल्ड सुनामी डे ये हर साल 5 November को मनाया जाता है और 2024 में इसका थीम रहेगा empowering the next generation with the lessons of the 2004 Indian Ocean tsunami. Who was recently elected as the first black leader of Britain's Conservative Party? हाल ही में ब्रिटेन की कंजर्वेटिव पार्टी के पहले अश्वेत नेता के रूप में किसे चुना गया है? सही आंसर ऑप्शन डी है केमी बादेनोच। देखिए, ब्रिटेन की जो कंजर्वेटिव पार्टी है इन्होंने अपना फर्स्ट ब्लैक लीडर नियुक्त किया है जिनका नाम है केमी बेडनोच। ठीक है, अठारह चौंतीस में कंजर्वेटिव पार्टी की स्थापना हुई थी, इसके बाद से इनका जो लीडर था कभी भी ब्लैक लीडर नहीं रहा है अश्वेत। और आपको बता दें इस तरह से ही यूनाइटेड किंगडम में किसी भी पॉलिटिकल पार्टी में इलेक्ट होने वाली फर्स्ट ब्लैक वुमन भी बन गई है।
तो नई ओपोजिशन लीडर रहेंगी हैं। लीडर मतलब जैसे हमारे यहाँ होता है ना, राज्यसभा में कौन लीडर है, लोकसभा में सरकार का कौन लीडर है, या फिर लोकसभा में विपक्ष का लीडर कौन है, तो इसी तरह से विपक्ष की लीडर बनी है। और ये ऋषि सुनाक को रिप्लेस कर रही हैं। ऋषि सुनाक आप सभी जानते हैं, इनकी अगुवाई में जुलाई के जनरल इलेक्शन है वो इनकी पार्टी हार गई थी और मात्र एक सौ इक्कीस सीट्स इन्हें मिली थी हाउस ऑफ कॉमन्स में। What is the name of the new initiative launched by the Indian Council of Medical Research to encourage innovative solutions for health problems? स्वास्थ्य समस्याओं के लिए नवीन समाधानों को प्रोत्साहित करने के लिए भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद द्वारा शुरू की गई पहल का नाम क्या है? सही आंसर ऑप्शन डी है, first in the world challenge. देखिए, इंडियन साइंटिस्ट को एनकरेज किया जा रहा है कि आप कुछ इनोवेटिव आइडियाज़ के साथ आइए, कुछ सॉल्यूशंस बताइए जो हेल्थ प्रॉब्लम्स होते हैं उनके लिए, और हम्म, ठीक है, और उनके लिए कोई मतलब हेल्थ सोल्यूशन बताइए। तो इसके लिए Indian Council of Medical Research ने एक नया इनिशिएटिव अनाउंस किया जिसका नाम है first in the world challenge. The scheme proposes to foster novel out of the box futuristic ideas, new knowledge generation, discovery, development of breakthrough health technologies which has, which has never been, uh, thought, tested or tried in the world till date. At which United Nations summit was a permanent body for indigenous peoples to consult on nature conservation approved? किस संयुक्त राष्ट्र शिखर सम्मेलन में प्रकृति संरक्षण पर परामर्श हेतु स्वदेशी लोगों के लिए एक स्थायी निकाय को मंजूरी दी गई है? सही आंसर ऑप्शन सी है, U N C O P sixteen on nature. देखिए, United Nations C O P summit on nature जो कि कोलंबिया में हो रही है, इसके बारे में पहले ही पढ़ चुके हैं। तो यहाँ पर जो भी कंट्रीज़ ने पार्टिसिपेट किया है, इन्होंने एक परमानेंट बॉडी अप्रूव कर दी है इंडिजिनियस पीपल्स के लिए। ठीक है, यूनाइटेड नेशंस में जो नेचर कंजर्वेशन के लिए जो कार्य होता है उस पर कंसल्ट करने के लिए लगभग 200 कंट्रीज़ कोलंबिया की कैली सिटी में जो है उपस्थित रही। और 2022 का जो Kunming Montreal global biodiversity framework agreement है, इसको इम्प्लीमेंट कर, इम्प्लीमेंट करने से संबंधित यहाँ पर चर्चा हुई है। ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, मैं इसके बारे में आपको डिटेल में पढ़ा चुका हूँ पिछली क्लास में। The consultative body, which will also extend to local communities, will help incorporate traditional knowledge and practices into conservation efforts. Which month in 2024 recorded the second highest ever GST collection? 2024 के किस महीने में अब तक का दूसरा सबसे अधिक जीएसटी संग्रह दर्ज किया गया? सही आंसर ऑप्शन सी है अक्टूबर।
देखिए जो gross goods and services tax collection है अक्टूबर में, ये 9% तक बढ़ गया है और 1.87 लाख करोड़ पहुंच गया है, जो कि सेकंड हाईएस्ट रहा है अब तक का। और इसका कारण क्या रहा है, डोमेस्टिक सेल बढ़ी है और हमारा जो कंप्लायंस है वो इम्प्रूव्ड हुआ है। जो सेंट्रल जीएसटी कलेक्शन है ये 33,821 करोड़ रुपए रहा। स्टेट जीएसटी 41,664 करोड़ रुपए रहा। इंटीग्रेटेड आईजीएसटी 99,111 करोड़ रुपए रहा। सेस रहा 12,550 करोड़ रुपए। और जो टोटल ग्रोस जीएसटी रेवेन्यू है 8.9% बढ़कर 1,87,346 करोड़ रुपए पहुंच गया। अक्टूबर 2023 में 1.72 लाख करोड़ रुपीस रहा है। अक्टूबर 2024 में सेकंड बेस्ट जीएसटी रहा है, जीएसटी कलेक्शन। और हमारा जो अब तक का सबसे बेस्ट जीएसटी कलेक्शन रहा है अप्रैल 2024 में 2.10 लाख करोड़ रुपीस, ये याद रखिएगा। Which Indian agency has been included in the steering committee of the asset recovery Interagency Network Asia Pacific? Asset Recovery Interagency Network Asia Pacific की संचालन समिति में किस भारतीय एजेंसी को शामिल किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है डायरेक्टरेट ऑफ इन्फोर्समेंट। देखिए भारत जिसे रिप्रेजेंट किया गया director of directorate of enforcement द्वारा, इसको steering committee of the asset recovery interagency network Asia Pacific में इंक्लूड कर लिया गया है, जो कि एक प्रोमिनेंट मल्टी एजेंसी नेटवर्क है। देखिए जो भी क्राइम संबंधित पैसा इधर उधर जाता है ना, एक देश से दूसरे देश में या फिर एक रीजन से दूसरे रीजन में, तो उस चीज़ को निरीक्षण करने के लिए कमेटी बनाई गई है एशिया पैसिफिक में। A R I N A P मतलब यही asset recovery interagency network Asia Pacific. It was established to facilitate cross-border collaboration on asset tracing, freezing and confiscation. 28 member jurisdiction है इसमें, 9 ऑब्जर्वर हैं। By 2070, what percentage of GDP loss is India projected to suffer due to climate change according to Asian Development Bank's Asia Pacific Climate Report? Asian Development Bank की एशिया प्रशांत जलवायु रिपोर्ट के अनुसार 2070 तक जलवायु परिवर्तन के कारण भारत को कितने प्रतिशत सकल घरेलू उत्पाद का नुकसान होने का अनुमान है? सही आंसर ऑप्शन सी है 24.7%। देखिए क्लाइमेट चेंज के कारण 16.9% लॉस जीडीपी में हो सकता है 2070 तक एशिया एंड पैसिफिक रीजन में। और इंडिया की अगर हम बात करें तो 24.7% जीडीपी लॉस हो सकता है, ऐसा एशियन डेवलपमेंट बैंक की एशिया पैसिफिक क्लाइमेट रिपोर्ट में बताया गया है। अगर इसी तरह से क्लाइमेट क्राइसिस चलता रहा तो लगभग 300 मिलियन पीपल जो है कोस्टल इनंडेशन के रिस्क पर आ जाएंगे और trillions of dollars worth of coastal assets could face annual damage by 2070. Who launched the civil registration system mobile application? Civil registration system mobile application किसने लॉन्च किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन है अमित शाह।
देखिए, यूनियन होम मिनिस्टर अमित शाह ने civil registration system mobile application को लॉन्च किया है to integrate technology with governance. The application will make registration of birth and deaths seamless and hassle free by allowing citizens to register at any time from any place and in their state's official language. आप सभी को मालूम होगा कि जो registration of birth and death deaths amendment act twenty twenty three है, उसमें जो भी बर्थ हुई हैं या फिर डेथ्स हुई हैं हमारे देश में एक अक्टूबर 2023 से, उनको डिजिटल रजिस्टर करना जरूरी है। यूनियन होम मिनिस्टर अमित शाह ने गुजरात का largest waste to energy plant Piplas Ahmedabad city में इनॉग्रेट किया है। ट्रिपल पी मॉडल पर इसको बनाया गया है 375 करोड़ रुपए की लागत से और ये जॉइंट पार्टनरशिप है गवर्नमेंट ऑफ गुजरात और Jindal urban waste management company के बीच में। What is India's rank in the global nature conservation index 2024? वैश्विक प्रकृति संरक्षण सूचकांक में भारत की रैंक क्या है? सही आंसर ऑप्शन सी है 176। देखिए, भारत का जो स्कोर है वो 45.5 है आउट ऑफ 100 और रैंक है 176। अगर हम ग्लोबल नेचर कंजर्वेशन इंडेक्स 2024 की बात करें, 5 वर्स्ट परफॉर्मर्स में जो है हम आते हैं और किरीबाती लास्ट में है 180, टर्की है 179 पर, इराक है 178 पर, माइक्रोनेशिया है 177 पर, फिर हम हैं 176 पर। और ये first ever nature conservation index रहा है और चार इसके क्राइटेरिया रहे: land management, threats to biodiversity, capacity and governance और फ्यूचर ट्रेंड्स। इसको डेवलप किया गया है Goldman Sonnenfeld school of sustainability and climate change at Ben Gurion university of the Negev और बायोडीबी डॉट कॉम के द्वारा। टॉप रैंकिंग कंट्रीज में रही लग्जमबर्ग, एस्टोनिया और Denmark. To the point question उनके आंसर्स देख लेते हैं। Who is known as founding father of Singapore? Answer is Stamford Raffles और ली क्वान यी, दोनों को ही बोला जाता है। Founding father of modern Singapore कहेंगे तो ज़्यादा सही रहेगा। Which country was recently hit by hurricane Oscar? Cuba. Where is India planning to build the first cloud chamber in India? Answer is Institute of Tropical Meteorology in, in Pune. 2026 edition of the Commonwealth Games in Glasgow, Scotland has decided to drop 9 sports from it. It will feature only 10 sports. The Archery World Cup Final 2024 was held in, uh, Tlaxcala, Mexico. Indian archer Deepika Kumari won the silver medal, making it a sixth World Cup, uh, World Cup final medal. She lost to the People's Republic of China's Li Jiamin. तो आप में से सभी एस्पिरेंट्स ने काफ़ी सही आंसर दिया, इस तरह से पार्टिसिपेट करते रहे। टू द पॉइंट क्वेश्चन देख लेते हैं, इन्हें आपको भी ट्राई करना है। What is Hwasong 19? Where is Z Mor tunnel? Who is the new defence secretary of India? Freo has secured corporate agent license from which regulator?
Multi dimensional poverty index is result by which organisation. इन पांचों क्वेश्चंस के आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करने हैं। यदि एक क्वेश्चन का आंसर भी आपको आता है तो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में आप पार्टिसिपेट करने की कोशिश किया कीजिए। विजेता बैंक जो कि विजेता बैंक जो कि बैंकिंग अवेयरनेस स्पेशल बैच है हमारा कंप्लीट अवेलेबल है current affairs funda ऐप पर। इसको आप प्राप्त कर सकते हैं केवल थ्री डबल नाइन की कॉस्ट पर, और वो भी एक साल की वैलिडिटी के साथ। जितना भी हम इसमें आपको मटेरियल प्रोवाइड कराएंगे उसे आप डाउनलोड कर पाएंगे, प्रिंट आउट भी निकलवा पाएंगे। तीस वीडियो लेक्चर्स हैं, तीस पी डी एफ्स हैं। न केवल बैंकिंग मेंस एग्जाम बल्कि जो बैंकिंग इंटरव्यू होते हैं उनके लिए भी ये काफ़ी आपके हेल्पफुल रहने वाला है। ठीक है, तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, फिर current affairs funda ऐप पर मिल जाएगा, और डेमो लेक्चर्स भी देख सकते हैं अवेलेबल है हमारे current affairs funda ऐप पर, ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए किस तरह का कंटेंट हमने आपको इसमें प्रोवाइड करा है। यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF, monthly PDF और हर महीने के banking and economic awareness PDF चाहते हैं तो current affairs funda का वन ईयर मेंबरशिप प्लान आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। आपको बता दें इस वन ईयर मेंबरशिप प्लान के लिए जितना भी हमारा PDF कंटेंट है वो आपको एक साल तक के लिए प्रोवाइड कराते हैं, जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट आउट भी निकलवा सकते हैं। इसके लिए चाहे तो आप current affairs funda ऐप को यूज़ कर सकते हैं या फिर अपने लैपटॉप या सिस्टम की मदद से वेब लॉगिन भी कर सकते हैं। कोई भी आपका एग्जाम हो, बैंकिंग, एसएससी, रेलवे ऑफ स्टेट, पीसीएस, जहाँ पर भी GeneralAwareness या current affairs पूछे जाते हैं, सभी एग्जाम्स के लिए हमारा PDF कंटेंट काफ़ी यूज़फुल है। और इसमें हम आपको कैटेगरी वाइज क्विज भी प्रोवाइड कराते हैं। तो एक बार अगर आपने हमारे current affairs पढ़ लिए, उनके बाद इन क्विज को अटैम्प्ट किया, तो यकीन मानिए आपका current affairs सेक्शन काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो जाएगा, काफ़ी अच्छा आप स्कोर कर पाएंगे अपने आने वाले एग्जाम में। तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे फर्स्ट कमेंट में आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप बाय कर सकते हैं। कोई भी जानकारी चाहते हैं हमारी किसी भी कोर्स संबंधित तो हमारा व्हाट्सएप नंबर है eight double four eight one six nine one double eight पर आप व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर कॉल करके भी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही current affairs funda को टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर लीजिए, यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विज में आप सभी के डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। Thank you guys.